हेलो एवरीवन, हाय। आज हम जानेंगे हिरण्यगर्भ का हिरण्यगर्भ के बारे में। सार इसका कैसे लिखा जाता है हिरण्यगर्भ का सार, और इम्पोर्टेंट चीज़ें क्या हैं इसमें। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन दबा सकते हैं, और आ, कुछ इन्फॉर्मेशन ऐसी पूछनी है जो आप कमेंट में नहीं पूछ सकते तो हमारे इंस्टाग्राम पे आप पूछ सकते हैं बाकायदा। देखो हिरण्यगर्भ का किसी भी चीज़ का सार लिखने से पहले आपको उसकी भूमिका बनानी पड़ती है। देखिए जितने भी आपके सिलेबस में सार लगे हुए हैं फिफ्थ सेमेस्टर में कि हिरण्यगर्भ, अग्नि सूक्त, जितने किसी का भी सार लगा हुआ तो कैसे लिखते हैं। देखो सबसे पहले आप उसकी भूमिका लिखिए। भूमिका देखो ये एक पेज के मैं भूमिका लिखा हूँ, उसके बाद सार चालू होगा तो आप जिसको ध्यान से सुनिए। देखो भूमिका किस तरह लिखी जाती है, भूमिका में क्या होता है, भूमिका में ये चीज़ें होती हैं कि इसमें क्या क्या चीज़ है, इस हिरण्यगर्भ में क्या चीज़ें हैं जो शुरू से लास्ट तक बताई गई। तो चलो मैं बताता हूँ आपको। देखो कुछ विद्वान जो पश्चात विद्वानों के मतलब देखो इसमें भूमिका लिखने कितने मंत्र हैं, क्या चीज़ें हैं, किसके बारे में बताया गया था। देखो पाश्चात्य विद्वानों के मतानुसार ऋग्वेद के सामान्य विचारधारा से हटकर यह सूक्त महत्वपूर्ण एक सूक्त एक सूक्त है। इसका विचार है कि प्रसिद्ध इंद्र सूक्त के अनुकरण पर रचित यह सूक्त ऋग्वेद का परवर्ती सूक्त है। इस कर इस सूक्त में प्रजापति का एक नाम क भी बताया गया। देखो क जो होता है ये इंट्रेंस एग्जाम में भी पूछा था क किसको बताया गया, तो इस प्रजापति को क भी बताया गया। हिरण हिरण्यगर्भ और प्रजापति दोनों एक ही तत्व हैं। जो प्रजापति और हिरण्यगर्भ एक ही तत्व है। हिरण्यगर्भ अर्थात सुवर्णमय गर्भ या सुवर्णमय अंडा, एक अंडा जो होता है उसे हिरण्यगर्भ, जो पृथ्वी तो बाद में बनी है ना, अब कैसे बनी वो चीजें इसमें बताई गई हैं, जिस पृथ्वी कैसे बनी और आकाश कैसे बना, वही चीजें इसमें बताया गया। देखिए हिरण्यगर्भ अर्थात सुवर्ण गर्भ या सुबंध अंडा था। देखिए आप इसे स्वयं प्रकट होने वाला दृश्य अंडाकार तत्व है जो स्वयं से प्रकट था। हिरण्यगर्भ को सृष्टि आदि का अनगिनत माना जाता है, अग्नि तत्व माना जाता है। यह आद्य प्राण है क्योंकि प्राण का वास्तव वशिष्ठ बताया गया है और अग्नि को भी वशिष्ठ कहा गया है। इस आदि प्राण को सूर्य भी कहा गया है। आधुनिक खगोल विज्ञान की भाषा में नेबुला कहते हैं। यह सूर्य से पूर्व की अवस्था या सूर्य से पूर्व की अवस्था, जब सूर्य बना नहीं था, समुद्र से सूर्य का जन्म हुआ, समुद्र से सूर्य का जन्म हुआ, इसका उल्लेख बताया गया है। संभवतः सूर्य जन्म से पूर्व की स्थिति के पुराणों में शेषशायी विष्णु नारायण के रूप में वर्णित किया गया। नारायण था पहले, जब विष्णु कुछ बना नहीं था, नारायण था। हिरण्यगर्भ की तीन गतिविधियां बताई गई। जो तीन गतिविधियां बताई गई, सर्वप्रथम तो आप उसे उर्मियों उर्मियों से उत्पन्न बताया गया कि प्रातः से उर्मियों में उत्पन्न होता है, समेषण हुआ है। तदंतर और प्रथम जो चीजें हैं इसमें अर्थात आगे बढ़ने की प्रक्रिया बताई गई। अंत में से परि परिप्लवन अर्थात तैरते हुए चारों ओर भ्रमण करने की प्रक्रिया बताई। परिप्लवन की क्रिया में सततर हुई है। इसके पश्चात वह अंडा दो भागों में विभाजित हो गया था। तो आप देखो जो पहला पेज है ना उसे आप रोक रोक के अगर लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, जो किस तरह विभाजित हुआ किस तरह से नहीं। तो और देखिए इसमें से एक भाग जो दूसरे भाग से पृथ्वी बनी और जो एक भाग था उसका क्या बना, आकाश बना। धूलोक इसमें बात किया गया, धू मतलब होता है आकाश और दूसरा जो है पृथ्वी बना। तो ये आप देख सकते हैं इसमें सारा चीज लिखा हुआ है कि अंडे के समान इन कोषों में किस तरह से दूसरे भाग को धूलोक बना और दूसरे से अंडा जो बना वो पृथ्वी बनी। तो हिरण्यगर्भ का सार देखो, हिरण्यगर्भ का सार अब देखिए तो जो थी वो भूमिका था। हिरण्यगर्भ का सार किस तरह लिखा जाता है, सार में सबसे पहले आप बताइए इसमें कितने, कौन से ऋषि ने लिखा है, क्या बताया गया है, कितने मंत्र हैं।
तो चलिए देखते हैं जो बुक में आपके लगा है फिफ्थ सेमेस्टर सिलेबस में, उसके बारे में हम जान लेते हैं। देखो यह सकल सृष्टि आदि का स्रोत ज्योतिर्मय भूगर्भ तत्व ही परमेश्वर द्वारा सर्वप्रथम उत्पन्न किया गया है। जो परमेश्वर द्वारा सर्वप्रथम उत्पन्न किया गया है वह क्या है? हिरण्यगर्भ ज्योतिर्मय के रूप में। उस समय कोई अन्य तत्व नहीं था, वही आगे होने वाले प्राणी मात्र का पालन करता है। प्राणी मात्र का पालन करता यही है। उसे एक विशाल पृथ्वी अर्थात भौतिक जगत और आकाश अर्थात तेजोमय जगत के धारण किया अर्थात अपने नियंत्रण में रखा हुआ है। यही तत्व इतना महत्वपूर्ण है कि इसके अतिरिक्त कोई अन्य पूजनीय नहीं रह जाता। इसलिए सर, इसलिए प्रश्न किया गया है कि इस तत्व को छोड़ और किस दिव्य तत्व की पूजा करें। भाई जब इसके पूजा नहीं करेंगे तो किस करेंगे? सर्वप्रथम तो यही है, तो पूजा किसकी करनी है? इसकी वास्तविक तत्व तो यही है कि हम इसकी पूजा करें। इसलिए प्रश्न यही उठता है कि क्या किसकी पूजा करें। वह प्रजापति ही सबका आत्मदाता अर्थात उसके स्वरूपों को प्रदान करने वाला या उनका सृष्टि है। यही सबको बल प्रदान करता है। इसलिए सब प्राणी देव तक इसका पालन शासन को मानते हैं कि यार जो ये जो प्राणी है सब इसी के पालन को मानते हैं। तो सारी चीज़ें ये इसमें बताई गई हैं, <clears throat> आप देख सकते हैं। इसलिए सब प्राणी से मानते हैं। इसलिए मृत्यु और किस तरह क्या हुआ, सब मरण हुआ, पृथ्वी बनी, आदमी जन्म लेता है, इसका महान सृष्टा है। तो देखो जो अधिक जो है कि इसमें बताया गया सारी चीज़ें जो है इसमें सारी चीज़ बनाए, किस तरह मनुष्य बने, किस तरह से पैदा होते। देखो उस सृष्टा प्रजापति को महत्व इतना है कि जितना भी विशाल गतिशील संसार है, कि जितना भी संसार में गतिशील चीज़ें हैं सब किसके हैं? हिरण्यगर्भ के द्वारा हुए, ब्रह्मा के द्वारा हुए। उन सबका वह अकेला ही राजा है, अकेला राजा हिरण्यगर्भ ही है, जिसके द्वारा ये सारी चीज़ें बनी है। मनुष्य और पशु पक्षी सभी उनके नियंत्रण में ही प्राण लेते हैं कि जो जीवित हैं सब लोग सब इन्हीं के नियंत्रण में लेते हैं। इनका पालन पलक झपकने तक का सहज क्रिया भी इस प्रजापति के महत्वता नियंत्रण में ही होती है। विशाल हिमालय जैसे पर्वत इस प्रजापति के महिमा के कारण उसके ही है। यहाँ तक कि सभी ओर से आने जाने वाली नदियों के अपूर्णमाण विस्तार परावा परावार भी इनके अधीन है। जितने भी परिवार परिवार है सारा इनके अधीन है। इसके लिए दिखाई जाने वाली और उससे भी परे दिशा उनके नियंत्रण में ही रहती है। सारी दिशा इनके नियंत्रण में रहती है कहा गया है। अपितु से इसके लिए इनकी सीमित है, मानो उसके <clears throat> दो हाथ हो अथवा मनुष्य की ही भुजाएं वस्तुतः उसी की है। जो मनुष्य की भुजाएं उसी की, उसी प्रेरणा से मनुष्य सब प्रकार के कार्य करता है। सृष्टि के प्रारंभ में प्रजापति ने अति उत्पन्न आशा के सभी भूमंडलों की पृथ्वी ने उनके अनेक स्थान पर विस्तार कर दिया, जिससे प्राणी जीवित रहते हैं। जीवित कैसे रहते हैं? स्वर के नाक आदि सारी जो सांस लेते हैं उससे जीवित रहते हैं। दोनों का मूल तत्व तो सुखमय है। सूर्य से दोनों का संबंध है। सूर्य क्या दोनों से संबंध है, क्योंकि यार जो पृथ्वी जो बनी उससे पहले सूर्य नहीं था, उस सूर्य टूटने के बाद बना जो चमकते हुए सितारे चांद उन बन गए सारी चीजें।
क्योंकि यह भूमंडल पार के ही मुझुक परम सुख का अनुभव करता है और सृष्टि के साथ ही प्रजापति ने इन सुखमय स्थिति की स्थापना की, परंतु कोई धावक ही उसे प्राप्त कर सकता है। जो धावक होता है ना, उसे वो बोला कि वही प्राप्त कर सकता है और कोई इसे प्राप्त नहीं कर सकता। अतिरिक्त इस महान ज्योति जो विद्युत का निर्माण भी उसके किया है, विद्युत सृष्टि का वाहक होने के कारण सबकी जीवनदात्री है। हिरण्यगर्भ अंड जब दो खंडों में विभाजित हुआ तो धव और पृथ्वी का निर्माण हुआ। देखो पहले भी मैंने बताया था कि पृथ्वी टूटने के बाद पृथ्वी और धूलोक यानी कि जो आकाश लोक है वो बना, दो खंडों से हुआ। प्रजापति ने इन्हें अपने, अपने स्थान पर अवस्थित कर दिया। जब टूटने के बाद जो जहाँ पे उपस्थित हो गया उसे कहने का मतलब है कि भगवान ने स्थापित किया। परंतु अंड के विभाजन होने के समय उन दोनों खंडों में कुछ चरमराहट हुई। जब अंड विभाजन हो गया तो चरमराहट हुई। उसी कारण धव और पृथ्वी को क्रंदस भी कहा जाता है कि यार ये टूटते उठते रहता है, जैसे ज्वालामुखी निकलता रहता है, टूटता रहता है, कुछ ना कुछ होता रहता है। वही उस चीज़ में बताया गया कि आकाशगंगा पृथ्वी में कुछ कुछ होता रहता है। उस समय अतुलित प्रकाश के दीप्त उन दोनों में प्रजापति को पूर्ण एकाग्र से देखा, अर्थात उसके प्रति आदर भाव प्रकट हो गया कि आदर भाव प्रकट हो गया, हमें इन्हें एक स्थान पर रख दे। उसी प्रजापति के आधार पर सूर्य उदित होता है। सूर्य रूप महान तेज पुंज भी कहा गया है, शासक भी वही है, तेज भी कहा गया, शासक तेज प्रदान भी उसी ने किया। सूर्य के सृष्टि की ओर से तेज प्रदान भी किया गया। देखो पता तेज भी उसी ने प्रदान किया। मंडल के केंद्र बिंदु होने के गौरव प्रदान किया। इस मंत्र में उस दिव्य सृष्टि के महान समुद्र का वर्णन है। यह कुछ भी पृथक नहीं था, जिससे सृष्टि का मूल कारण हिरण्यगर्भ अंड प्रकट हुआ। इस अंड को ही यहाँ गर्भ बताया गया। इससे सभी देवता मिले हुए हैं। उसी जल को गर्भ के रूप में अग्नि के उत्पन्न हुआ है। अग्नि से तो वासनी संहिता के प्रजापति द्वारा अग्नि का आहरण करते हुए जल की समुद्र संबंधी है। जल का इसका समुद्र सब संबंध है। गर्भ की बात कही गई है कि उस हिरण्यगर्भ को ही यहाँ देवों का एक प्राण कहा गया है। ऊपर के मंत्रों में यही बताया गया कि शक्ति के आधार पर भूतत्व के रूप में हिरण्यगर्भ का वर्णन देखे आए हैं। संभवतः यहाँ पर परमात्मा की ओर संकेत है कि जो प्रारंभिक सृष्टि जल और हिरण्यगर्भ का भी सृष्टा है, उसके निरीक्षण में ही मानो एक सृष्टि जल ने सर्जन शक्ति के धारण किया हुआ है और सृष्टि रूप यज्ञ को उत्पन्न अर्थात आरंभ किया था। यह एक यहाँ यह संकेत महत्वपूर्ण है कि समग्र सृष्टि में यज्ञ जो यज्ञमय और वही एकमात्र सर्वनियंत्र जगदुत्पादक परमात्मा तत्व है, उसके उसने भिन्न भिन्न अर्थ शक्ति हमारी पूजा मात्र की शक्ति है। परमेश्वर आनंदमय है। उसके प्रथम सृष्टि जल को ही इसके कारण यहाँ आहाद्रिक कहा गया है। ऐसे सृष्टि से जो दुख न दे यहाँ प्रार्थना की गई है, उसके दुख की आशंका कैसे हो सकती है? किसी पृथ्वी किसी सुख दुख में दिखाई नहीं देती। दुख तो मनुष्य के कर्म से उत्पन्न होता है। दुख न होने से उसका मंत्र में ही दिया गया है कि क्योंकि परमेश्वर के सर्व धर्मा अर्थात सच्चे सुव्यवस्थित नियमों वाला बताया गया। तो देखो जो चीज़ें इसमें बताई गई है ना वो सारी चीज़ें कि पृथ्वी किस तरह से बनी, लोग किस तरह से कार्य कर रहे हैं, सुख दुख में लोग बोलते हैं नहीं हमारा नहीं है, ये इसका है उसका नहीं, ऐसा नहीं है। देखो हर चीज़ें जरूरी हैं जो जीवन में होती है। वही हिरण्यगर्भ में बताया गया कि किस तरह से हिरण्यगर्भ टूटा, अंडा टूटा, किस तरह से ये सारी चीज़ें बनी। हाँ, तो आप इसको तो देख लीजिएगा। तो देखो जो आगे का बताऊँ कि जो मनुष्य उन शाश्वत नियमों का पालन करता है उसे दुख नहीं होता है। आनंद, आनंदशील होने के कारण वह प्रतीयमान दुख को दुख नहीं मानता। इस नियंत्रण अंतिम मंत्र में स्पष्ट हो जाता है कि पूर्ण के नौ मंत्रों में जिन अन्य देव के यश की जिज्ञासा प्रकट की गई है वह सब जनों का पालन करता प्रजापति ही है जो और नहीं। वह उत्पन्न मात्र सभी प्राणियों में प्राप्त है, उसमें कोई भी उसमें व्याप्त नहीं, केवल उसी ने अपना सब इच्छाओं की पूर्ति की प्रार्थना करता उपयुक्त है। तस्य स्विद धनम, इस वेद भावना के अनुकूल ही यहाँ पति का अर्थ स्वामी न करके पालन करता अधिक उचित माना कि जो बनाया हो पालन करता। मैक्समुलर ने इस मंत्र में जिज्ञासामय दार्शनिक भावना के आगे हल्का बताया। इसके अनुसार इस मंत्र के द्वारा समस्त सूक्तों की उदात्त विवृति हो गई है। देखो जितने भी सूक्त है ना, ये किस तरह से बताया गया है किस तरह से नहीं, ये सारी चीज़ें होती रहती हैं। आप जब पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। आप देखो ये चीज़ें इसलिए बनाते हैं, मैं बना रहा हूँ ना, देखो मैं कॉलेज में पढ़ता हूँ, मैं इससे मेरा रिवीजन भी हो जाता है, आप लोगों तक कुछ चीज़ें पहुँच जाती हैं। Thank you, thank you so much.